सलाम वालेकुम वरह्मत व्लाही वबरकातुह। वल्कम तो मैं नियो वेडियो। आज की नई वेडियो में हम जो बनाने वाले हैं वहें कस्टर ट्राइफल जिसके लिए हमें चाहिए केक। पिस्ता मैंने बारी पीस लिया था यह हमने अलपर्स की क्रीम ले लिया है यह कॉक्टेल का एक टन लिया था स्मॉल साइस का यह मैंने मैंगो फ्लेवर का कस्टर्ड लिया है बाकी जैली आपने फ्रीज कर लिनी है और यह मैंने एपल और बनाना को कट कर लिया है स्टार्ट करते हैं एक पैन में हमने वन लीटर मिल्क लिया है, जैली के पैकट की पीछे प्रोसीजर लिखा होता है, आप वहां देखके एजी जैली बना सकते है, बहुत ईजी तरीका होता है जैली को बनाने का ठीक है, और ये मैंने 5-6 तेबल स्पून इसमें मैंने शुगर एट किया मिल्क के अड़ Grace के अंदर, आप मैंने ऐट को पानी के अंदर刘स्ट, कॉ मैंने 5 टेबल स्पून के लेके 5-6 तेबल स्पून के लेके मैंने इसकेह इनदर पानी एड कर कि स्को एक मिल्क के अंदर आद कर दिया है, हल्की फ्लेंब पे हम इससे, आच्छे से करेंगे is 00ację और आब ये बहुती सीम्पल रेसिपी है तो आप देखेंगे, यहां किना पुछ दून हो गया है मैंने तो फ्रूट्स एको डिफर्ट दारीके से सर्फ किया था मैंने फ्रूट्स के तो दिए टूट्स पारऊ दीती के टेन में थोड़ा सा जूस था वो मैंने इस पे डाल दिया है और मैं यहां जैली कट कर लूँगी आपको जो कलर्स पसंदने आप उन कलर्स के लिए सकते हैं जैली मैंने इस टॉबरी और बनाना फ्लेवर के लिए थी यह कस्टर ट्राइफल बहुत मज़ी का बना था बहुत एजीली बन गया था जाधा टाइम नहीं लगा था अगर आपके महमान आ रहे हैं आप जट पट यह बना सकते हैं तो अब चलें हम अपने प्रोसीजर की तरफ चलता हैं अब हमने सबसे पहले यह केक दाल के इसके ओपर थोड़ा सा जूस दाल दिया था जो कॉक्टेल के पैक के अंदर ही था वही आट किया था फिर थोड़ से हमने दाले अपने अब हमने कस्टेट अठेक के अंदर कस्टेट कोचे से स्प्डाट कर दिया अब हम इसके अंदर एड करने वाले हैं ऑ्लपर की जो प्रीम थी वह तोड़ी सी हम इसमें एड करेंगे इसे भी इच्छे से स्प्रैट कर देंगे अगर आप लुग जादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो मैंने कस्टड के अंदर 76 टेबल स्पून मैंने शुगर की आड़ के थे आप थोड़े और एड़ कर शिकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से अपने जाली एड़ कर दी थी क्रीम के अपर अपर से एक लियर लगाँगी कस्टड की मैंने जो फूट्स यह थे वह था एपल और बनाना इनको मैंने इसमें अड़ नहीं किया मैंने उसको अच्छे से मिक्स कर दी क्रीम और जब मैंने सर्फ किया तो मैंने बोलने पहले माशाला यह हमारा कस्टर्ड ट्राइफल की रेसिपी जो थी यह हो गया डन यह फाइनल लुक है माशाला बहुत मज़ी की बनी थी सब ने बहुत शौक सिखाई थी सबने तारीफ की थी तो आप लोग भी प्लीस ट्राय कीजिएगा और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छ प्लाजमी कर दीजिएगा इन्शाला नेक्स वीडियो में मलकात होती है अल्ला हाफेश